Welcome to the Pathshala. आज से हम अपने 50 दिन की स्पेशल क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं, जिससे आपको Grammar 50 दिन के अंदर बहुत बेहतर तरीके से आ सके। आज का हमारा डे वन है। आज से हम पढ़ेंगे preposition. preposition का ये हमारा लेक्चर वन है। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बातें आपको बता दे रहा हूँ। आपको कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती है, लाइक मेरे प्रोनाउंसिएशन को लेके, वो थोड़ा सा वीक है मेरा। जैसा कि मैंने बताया मैं यूपी बोर्ड का स्टूडेंट हूँ, तो प्रोनाउंसिएशन का पंगा थोड़ा सा यूपी बोर्ड के स्टूडेंट के साथ रहता है। और इसके साथ मैं दो चीज़ें और कराने वाला हूँ, एक तो क्वेश्चन पेपर 2016 के और वोकैब। preposition के साथ मैं preposition चार्ट की वोकैब कराऊंगा। तो जब भी आप ये Grammar का लेक्चर देख रहे हो तो वोकैब का लेक्चर देखना बिल्कुल ना भूलें। ये मैं जो क्वेश्चन पेपर है वो 10 तारीख से स्टार्ट करूंगा, 10 जून से, और मैं सारे के सारे सेट कराऊंगा आपको। आप मुझे कमेंट में लिख के ये बताइए कि आपको ये क्वेश्चन पेपर कैसे चाहिए, एज it is जैसे आया था वैसे चाहिए, या मैं इनकी वोकैब अलग करके दूं, एरर वाला पोर्शन अलग करके दूं, ईडियम्स अलग करके दूं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और Grammar, ये सब अलग-अलग स्क्रूटनी करके मैं आपको दूं, या फिर पेपर एज it is जैसा आया है वैसा कराऊं। और इस लेक्चर में जो है, इस पूरी सीरीज में हम इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात करेंगे। आपका जो इंग्लिश पूरा का पूरा है वो 250 नंबर का है, टीयर 1 प्लस टीयर 2। तो आप इसको 250 नंबर की तरह देखिए, टीयर 1 और टीयर 2 की तरह मत देखिए। 250 नंबर में आपको स्कोर कैसे करना है, 230 मार्क्स, 220 मार्क्स, इतना स्कोर कैसे ले आना है, 240 तक कैसे रीच करना है, इसके लिए हम वर्कआउट करेंगे। तो हम इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात करेंगे और कुछ बेसिक चीज़ों की बात करेंगे जिससे वीक स्टूडेंट को भी प्रॉब्लम ना हो और जो अच्छे स्टूडेंट हैं उनको भी प्रॉब्लम ना हो। तो दोनों चीज़ करेंगे। क्रैप को मैं अवॉइड करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए बात करते हैं preposition की। सबसे पहले हम समझेंगे कि preposition हमारा है क्या। Preposition are those words which are used before a noun or pronoun and denote the relation between the noun, pronoun and the other part of the sentence. ये तो इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है। इसका मतलब मैं समझाता हूँ आपको हिंदी में कि preposition वो वर्ड होते हैं जो सेंटेंस में नाउन या प्रोनाउन, नाउन या प्रोनाउन के पहले आते हैं और रिलेशन बताते हैं नाउन या प्रोनाउन का सेंटेंस के दूसरे पार्ट से। अब इसको एग्जांपल से समझते हैं। There is a cat sitting under the table. वहां पे एक कैट है जो टेबल के अंदर है। तो यहाँ पे जो अंडर वर्ड है ये आपका preposition है। ये रिलेशन बता रही है कि जो कैट है वो टेबल के नीचे छुपी हुई है। दूसरा सेंटेंस है I go to school by bus.
I go to school by bus, मैं स्कूल जाता हूँ बस के द्वारा। तो यहाँ पे जो बाई है ये रिलेशन बता रहा है कि मैं स्कूल कैसे जाता हूँ, बस के द्वारा। तो preposition वो वर्ड है जो नाउन या प्रोनाउन के पहले आता है और सेंटेंस के अदर पार्ट से नाउन या प्रोनाउन का रिलेशन बता रहा होता है। जरूरी नहीं है कि जो आपका preposition है वो नाउन या फिर प्रोनाउन के पहले आए, कुछ केसेस में ये बाद में भी आता है। जैसे who was I talking to, यहाँ पे जो टू वर्ड है ये आपका preposition है और ये सेंटेंस के एंड में आया है, नाउन प्रोनाउन के बाद में आया है। इसी तरह दूसरे सेंटेंस में he does not have a pen to write with, यहाँ पे विथ आपका preposition है और ये आया है आपके एंड में सेंटेंस के। तो किन केसेस में सेंटेंस के एंड में आता है ये हम आगे चल के पढ़ेंगे। अब बात करें हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज की कि हम preposition में सबसे पहले पढ़ेंगे क्या। preposition में सबसे पहले जो हमें पढ़ना चाहिए वो ये पढ़ना चाहिए कि कुछ कंफ्यूजिंग पेयर ऑफ preposition होते हैं, like between and among, beside and besides, for and since, across and through, on and upon, on and over, in and into, in with in, by with, before, in front of, at, in, in spite of, despite. इनके मीनिंग नियरली सेम होते हैं। जो पेयर हैं ये इनके मीनिंग जो है होते हैं वो नियरली सेम होते हैं, लेकिन इनके यूजेस थोड़ा सा डिफरेंस होते हैं। लाइक बिसाइड एंड बिसाइड्स, इनके मीनिंग भी अलग होती है। और जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इन पे बेस बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर preposition पे क्वेश्चन कोई आए तो 75% टाइम ऐसा होता है कि इन्हीं पे बेस वो क्वेश्चन होते हैं। तो चलिए इनको एक एक करके एग्जाम्पल के थ्रू और इनकी मीनिंग से समझते हैं और सेंटेंस में इनके यूजेस देखते हैं कि इनके बीच में क्या डिफरेंस है, क्यों हम कंफ्यूज होते हैं इनके यूज में। सबसे पहले देखेंगे बिटवीन और एमंग में क्या डिफरेंस है। बिटवीन का मतलब होता है बीच में और एमंग का मतलब भी होता है बीच में। बट बेसिक डिफरेंस क्या है कि बिटवीन इस्तेमाल होता है दो के लिए और एमंग इस्तेमाल होता है मोर देन टू। जब दो से अधिक हो तो हम एमंग का इस्तेमाल करते हैं और दो की बात की जा रही हो तो हम बिटवीन का इस्तेमाल करते हैं। कुछ केसेस ऐसे होते हैं जो एक्सेप्शनल केसेस होते हैं जिसमें दो से अधिक के लिए बिटवीन का भी इस्तेमाल किया जाता है। जब दो से अधिक कोई नंबर डेफिनेट हो, मतलब अगर निश्चित हो, आपको पता हो कि तीन है या चार है, तो हम वहाँ पे बिटवीन का इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो दो से ज़्यादा तीन हो, चार हो, पाँच हो या कितने भी हो। अगर हमें नंबर पता है वो डेफिनेट है तो हम बिटवीन का इस्तेमाल करते हैं। और अगर दो से ज़्यादा है, उनके बीच में म्यूचुअल कोऑपरेशन है, उनकी आपसी सहमति है, तब हम बिटवीन का इस्तेमाल दो से अधिक के लिए करते हैं। तो बिटवीन का इस्तेमाल हम दो के लिए करते हैं, दो से अधिक तब करते हैं जब नंबर निश्चित हो, डेफिनेट हो, या फिर उनके बीच में म्यूचुअल कोऑपरेशन हो। अदरवाइज दो से अधिक के लिए हम एमंग का इस्तेमाल करते हैं। चलिए एग्जाम्पल देखते हैं। A lot of cooperation is needed among या फिर between the different states to combat Naxalism. Combat का मतलब होता है लड़ाई, fight. A lot of cooperation is needed, बहुत सारे कोऑपरेशन चाहिए बिटवीन या फिर अमंग द डिफरेंट स्टेट्स। यहाँ पे देखिए द डिफरेंट स्टेट्स, बहुत सारे स्टेट की बात की जा रही है अलग अलग, यहाँ पे निश्चित नहीं है और दो से ज्यादा है, प्लूरल फॉर्म है। तो अगर ये डेफिनेट होता, निश्चित होता कितने स्टेट की बात की जा रही है, तो हम बिटवीन लगाते। अदरवाइज दो से अधिक की बात की जा रही है तो हम यहाँ पे एमंग का इस्तेमाल करेंगे, बिटवीन का नहीं। Alms were distributed among the beggars, यहाँ पे बेगर्स, बेगर्स आपका प्लूरल फॉर्म है तो एमंग का इस्तेमाल होगा। नेक्स्ट सेंटेंस है the teacher distributed sweets among them. Them आपका प्लूरल है तो बहुत सारे लोगों के बीच में टीचर डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं स्वीट्स को, तो हम यहाँ पे एमंग का इस्तेमाल करेंगे, बिटवीन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। The match will be played between India and Australia. The match will be played between India and Australia. Match खेला जाएगा इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, इसलिए यहाँ पे बिटवीन का इस्तेमाल किया गया है क्योंकि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया दो की बात की जा रही है। लेकिन अगर इस सेंटेंस को देखिए, there is a tournament to be played between India, Australia and New Zealand. यहाँ पे एग्जाम में आता है बिटवीन की जगह एमंग दिया रहता है, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है कि जो टूर्नामेंट है वो खेला जाना है वो इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में, तीन के तीन देशों के बीच में खेला जाना है। आपको नंबर पता है कि डेफिनेट है यही तीन देश हैं, तो दो से अधिक हो, अगर डेफिनेट हो तो हम वहां पे बिटवीन का इस्तेमाल करते हैं, एमंग का नहीं। तो ध्यान रखिएगा इस बात को। There is an alliance between the three European nations. यहाँ पे अलायंस है तीन यूरोपियन नेशंस के बीच में। There is an alliance between the three European nations. यहाँ पे बिटवीन का इस्तेमाल इसलिए किया गया है कि क्योंकि जो यूरोपियन नेशंस है उनके बीच में अलायंस है, म्यूचुअल कोऑपरेशन है, तो म्यूचुअल कोऑपरेशन के केस में हम बिटवीन का इस्तेमाल करते हैं। ये बेसिक डिफरेंस है बिटवीन और एमंग को लेके। कुछ बिटवीन को लेके और रूल्स है जिसको आपको समझने की जरूरत है। जैसे कंजंक्शन चैप्टर में आप पढ़ेंगे कि बिटवीन को एंड फॉलो करता है, बिटवीन को एंड फॉलो करता है, टू नहीं। जैसे कि सेंटेंस में the meeting will be held between ten A M and four P M, यहाँ पे सेंटेंस में दिया रहता है to, the meeting will be held between ten A M to four P M, तो यहाँ पे सेंटेंस गलत हो जाता है। हाँ, याद रखिएगा बिटवीन को हमेशा एंड फॉलो करता है, टू नहीं। और बिटवीन के बाद हम हमेशा ऑब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन का इस्तेमाल करते हैं, सब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन का इस्तेमाल नहीं करते हैं। बिटवीन के जो बाद में हम इस्तेमाल करते हैं जो प्रोनाउन, वो हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का होना चाहिए। लाइक इस सेंटेंस में there is no enmity between him and me, यहाँ पे कभी भी ही एंड आई मत लगाइएगा, क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चन दिया जाता है वो ऐसे करके दिया जाता है, हिम की जगह ही होगा एंड आई। तो याद रखिएगा कि बिटवीन के बाद हम हमेशा ऑब्जेक्टिव केस के प्रोनाउन का इस्तेमाल करते हैं और बिटवीन के बाद कभी ईच नहीं लगता है। लाइक जैसे सेंटेंस में between each boy between every girl, तो ईच और एवरी के पहले बिटवीन कभी नहीं लगाना चाहिए। Between each boy between every girl ये गलत है, ध्यान रखिएगा। जैसे कि कभी-कभी सेंटेंस इस तरीके से दिया रहता है, there are ten millimetres between each centimetre, कि एक सेंटीमीटर के बीच में दस मिलीमीटर होते हैं। ये सेंटेंस गलत है, कभी भी ईच के साथ बिटवीन नहीं लगता है। There are ten millimetres in a centimetre, ये सेंटेंस होगा। तो ध्यान रखिएगा ईच के साथ कभी भी बिटवीन का इस्तेमाल नहीं करते हैं। चलिए कुछ और इन्हीं एमंग को लेके, जैसे कि एमंग और एमंगस्ट एक वर्ड और आता है, ये दो से अधिक के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो कब हम एमंग का इस्तेमाल करते हैं, कब हम एमंगस्ट का इस्तेमाल करते हैं, ये चीज़ भी हमको समझने की ज़रूरत है। जब नाउन, जब नाउन या प्रोनाउन के पहले द लगा हो, जब द लगा हो तो हम एमंगस्ट का इस्तेमाल करते हैं, उसके पहले एमंग का इस्तेमाल नहीं करते हैं। और एमंग और एमंगस्ट के इस्तेमाल में थोड़ा सा डिफरेंस है। एमंग जो इस्तेमाल करते हैं हम, कॉन्सोनेंट जो साउंड आता है वो उसके पहले हम एमंग का इस्तेमाल करते हैं, कॉन्सोनेंट साउंड के पहले हम एमंग का इस्तेमाल करते हैं, और वॉवेल साउंड के पहले हम एमंगस्ट का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन आज के english grammar के हिसाब से जो हम इस्तेमाल करते हैं, जहाँ पे भी हमारा रिदम जाता है एमंग का या एमंगस्ट का, तो रिदम के हिसाब से हम एमंग और एमंगस्ट का इस्तेमाल करते हैं, वो सही रहता है आज के ग्रामर के हिसाब से। लेकिन जो english grammar में रूल्स दिया रहता है वो इस तरीके से रूल्स दिया रहता है कि कॉन्सोनेंट साउंड हो तो हम एमंग का इस्तेमाल करेंगे और वॉवेल साउंड हो तो एमंगस्ट का इस्तेमाल करेंगे, और अगर नाउन के पहले द लगा हो तो हम इस्तेमाल करते हैं एमंगस्ट। लाइक एग्जाम्पल है, देखिए, there was no cooperation amongst the boys, there was no cooperation amongst the boys, and Among them, amongst us, among them लगाते हैं और एमंगस्ट अस, अस के पहले एमंगस्ट इसलिए लगाते हैं क्योंकि अस का जो साउंड है अस, वो वॉवेल साउंड है और एमंग देम ये कॉन्सोनेंट साउंड है देम। तो ये है थोड़ा सा डिफरेंस एमंग और एमंगस्ट के यूज में। इसी तरह एमिड और एमिडस्ट के यूज में भी सेम डिफरेंस होता है। लाइक एमिड जो इस्तेमाल होता है कॉन्सोनेंट साउंड के पहले होता है, एमिडस्ट जो इस्तेमाल होता है वो वॉवेल साउंड के पहले होता है। Like example, the bill was passed amid pandemonium, तो यहाँ पे कॉन्सोनेंट साउंड है इसलिए एमिड का इस्तेमाल किया गया है। पेंडीमोनियम जो ये वर्ड है ये अक्सर करके एग्जाम में इसकी मीनिंग पूछा करता है। इसका मतलब होता है शोरगुल। जैसे आपने कभी संसद देखा होगा, कभी लाइव सेशन, तो उसमें होता क्या है कि जब बजट वगैरह पास किया जाता है या कोई बिल पास किया जाता है तो बहुत शोरगुल होता रहता है, बहुत विरोध होता रहता है, तो उसको बोलते हैं पेंडेमोनियम। नेक्स्ट एग्जाम्पल है you are sitting amidst us, यहाँ पे ये वॉवेल साउंड है इसलिए एमिडस्ट का इस्तेमाल किया गया है, एंड टॉकिंग अगेंस्ट अस। तो ये कुछ बेसिक डिफरेंस है एमंग, एमंगस्ट, एमिड और एमिडस्ट के बीच में। चलिए नेक्स्ट पेयर देखते हैं। नेक्स्ट पेयर है बिसाइड एंड बिसाइड्स। बिसाइड का मतलब होता है बगल में या बाजू में। Like example, he sat beside me, वो मेरे बगल में बैठा है, मैं यहाँ पे बैठा हूँ, वो मेरे बगल में बैठा है। और बिसाइड्स का मतलब होता है के अलावा, जैसे आपके पास कोई चीज है उसके अलावा कुछ और, तो बिसाइड्स का मतलब होता है के अलावा। Like besides his children, nephews and nieces were also present at the ceremony. उसके बच्चों के, अपने जो बच्चे हैं उनके अलावा नेफ्यूज और नीसेज, भतीजे और भतीजी भी सेरेमनी में प्रेजेंट थे। तो बिसाइड्स का याद रखिएगा मतलब होता है कि के अलावा, और बिसाइड का मतलब होता है बगल में। चलिए नेक्स्ट पेयर देखते हैं। अब बात करें सिंस एंड फॉर की, तो सिंस जो हमारा इस्तेमाल किया जाता है वो होता है पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, और फॉर होता है पीरियड ऑफ टाइम के लिए। तो ये डिफरेंस होता है सिंस और फॉर में। सिंस पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, फॉर पीरियड ऑफ टाइम के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे सिंस 9 पी एम, तो 9 पी एम आपका पॉइंट ऑफ टाइम है, period of time for 10 years. तो सिंस और फॉर के पॉइंट ऑफ टाइम और पीरियड ऑफ टाइम के लिए टेंस वाले चैप्टर में हम इसके विषय में डिटेल पढ़ेंगे। यहाँ पे सेंस के कुछ और यूजेस को लेके कुछ और मीनिंग्स हैं जिनको लेके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसको समझेंगे। सिंस जो है वो रीजन, रीजन के सेंस में भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसे यहाँ पे है इस सेंटेंस में, since I was unwell I did not take the test, comma यहाँ पर रहेगा।
Since I was unwell I did not take the test. Since क्योंकि मैं बीमार था या सही नहीं था इसलिए मैंने टेस्ट नहीं दिया। तो यहाँ पे सिंस क्या है आपका? रीजन बता रहा है। तो ध्यान रखिएगा कि रीजन बताने के लिए भी सिंस का इस्तेमाल होता है। और एक और इम्पोर्टेंट चीज कि सिंस, बिकॉज और एज के बाद कभी भी so, therefore and that's why नहीं आता है। कभी भी आपको सेंटेंस में ऐसा दिया रहे कि सिंस का इस्तेमाल हो, इसके बाद so, therefore and that's why इसका इस्तेमाल हो तो आप तुरंत समझ जाइएगा कि सेंटेंस गलत है, क्योंकि सिंस के बाद कभी भी सिंस को ये ये वर्ड्स फॉलो नहीं करता, सो, देयरफॉर, दैट्स वाई। इसी तरह बिकॉज को भी फॉलो नहीं करता एंड एज को भी फॉलो नहीं करता। सिर्फ एक एक्सेप्शनल केस है एज का जिसमें सो उसको फॉलो करता है। ये फ्रेज होता है as you sow so you shall reap. इस फ्रेज में एज को सो फॉलो करता है। इसके अलावा, इसके अलावा कहीं पे भी आपका जो है so, therefore, that's why, since, because and as को फॉलो नहीं करता है। चलिए नेक्स्ट पेयर को समझते हैं, अक्रॉस एंड थ्रो। अक्रॉस का मतलब होता है कि एक साइड से दूसरी साइड, एक साइड से अगर दूसरी साइड जा रहे हो तो हम वहां पे अक्रॉस का यूज करते हैं। Like I swam across the river, मैंने नदी को तैर के पार किया एक पार से उस पार तक। तो ये अक्रॉस का मतलब हुआ कि एक पार से दूसरी पार से, one side to other side. Through का मतलब होता है one side to other side but via medium, मतलब कोई माध्यम होना चाहिए एक साइड से दूसरी साइड जाने के लिए। Like the message was conveyed to me by him through her, the message was conveyed to me by him through her. यहाँ पे मीडियम है हर, इसलिए यहाँ पे थ्रो का इस्तेमाल किया गया है। जो अक्रॉस और दो में फर्क है, इसके लिए मीडियम की जरूरत नहीं होती है, दो के लिए मीडियम की जरूरत होती है। The train pass through the tunnel, like inside हो के अगर हम जाएं, अंदर से हो के जाएं किसी चीज के, तो हम दो का इस्तेमाल करते हैं। अक्रॉस के कुछ और मीनिंग होते हैं। अक्रॉस का मीनिंग होता है ऑन द अपोजिट साइड। ये साइड है और ये दूसरा साइड है, जस्ट अपोजिट वाला साइड है। तो अगर हम अपोजिट साइड की बात कर रहे हों तब भी हम अक्रॉस का इस्तेमाल करते हैं। जैसे एग्जांपल है, he is waiting for me across the road, सड़क के उस पार वो मेरा वेट कर रहा है, तो he is waiting for me across the road. तो अक्रॉस का दूसरा मतलब होता है अपोजिट साइड, दूसरी साइड अगर कोई वेट कर रहा है, दूसरी साइड की हम बात कर रहे हों, तब हम अक्रॉस का इस्तेमाल करते हैं। और अक्रॉस का मतलब भी ये होता है बोथ साइड्स, जब हम दोनों साइड की बात कर रहे हों तो भी हम अक्रॉस का इस्तेमाल करते हैं। A tray sorry a tree fell across the railway line that cause an accident. मतलब ये सड़क थी और जो ट्री है वो गिर गई है एक साइड से दोनों साइड के बीच में। तो जब हम दोनों साइड की एक साथ बात कर रहे होंगे तब भी हम अक्रॉस का इस्तेमाल करते हैं। तो ये अक्रॉस और थ्रो इसमें डिफरेंस है कि जब भी हम दो की बात कर रहे होंगे तो हम मीडियम की बात कर रहे होंगे या फिर किसी के इनसाइड पास आउट की बात कर रहे हैं। और अक्रॉस की बात जहाँ पे है, यहाँ पे जैसे है ऊपर से पास कर रहे हैं, रिवर को हम ऊपर से तैर के पास कर रहे हैं। स्लाइटली इनसाइड होता है लेकिन वो भी सरफेस पे ही रहता है। तो सरफेस की बात कर रहे होते हैं तो हम अक्रॉस की बात करते हैं, और अगर इनसाइड की बात कर रहे हैं लाइक टनल, टनल के बिल्कुल मिडवे से पास होते हैं तो यहाँ पे दो का इस्तेमाल करते हैं। तो दो के लिए मीडियम की जरूरत होती है, अक्रॉस के लिए मीडियम की जरूरत नहीं होती है। बात करें हम केम अक्रॉस एक ऐसा वर्ड है जो आपको अक्सर करके एग्जाम में पूछा जाता है। केम अक्रॉस का मतलब होता है meet by chance. Came across का मतलब होता है मीट बाई चांस, अचानक मिलना। अब सेंटेंस देखिए कि इसमें किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। When I was going to college I suddenly came across my childhood friend, ये सेंटेंस आपको दिया रहता है। अगर आपको मतलब नहीं पता होगा कि केम अक्रॉस का मतलब होता है मीट बाई चांस, अचानक मिलना, और इसके साथ जो वर्ड है सडनली यहाँ पे जो लगाया गया है, तो सडनली वर्ड जो है कभी भी केम अक्रॉस के साथ यूज नहीं किया जाता है। When I was going to college I came across my childhood friend होगा। तो केम अक्रॉस के साथ सडनली इस्तेमाल नहीं किया जाता है, केम अक्रॉस के साथ विथ भी इस्तेमाल नहीं किया जाता है। कभी-कभी सेंटेंस इस तरीके से दिया रहता है I came across with him, तो सेंटेंस गलत होता है, आई केम अक्रॉस हिम, मेरी अचानक उससे मुलाकात हुई। तो ध्यान रखिएगा कि बाई चांस भी अगर वर्ड लगा हो, सडनली किसी से मिलना, अचानक मिलना, उसके सेंस में केम अक्रॉस इस्तेमाल किया जाता है। तो केम अक्रॉस के साथ कभी भी सडनली या फिर बाई चांस या फिर विथ, ये तीन वर्ड है वो इस्तेमाल नहीं करते हैं केम अक्रॉस के साथ। चलिए नेक्स्ट पेयर देखते हैं, ऑन एंड अपॉन। ऑन का मतलब होता है जैसे टेबल है, टेबल पे कोई चीज रखी है, कांटेक्ट में है, तो अगर कोई चीज कांटेक्ट में है और ऊपर रखी है तो हम इस्तेमाल करते हैं ऑन। और अपॉन का मतलब होता है कि कोई चीज मोशन में हो, कोई चीज मोशन में हो, मोशन में आई हो और इस पे कुछ गिरी हो, जैसे ऐसे। जैसे एग्जांपल देखें, the book is on the table, इसका मतलब है कि ये टेबल है, बुक इस पे रखा हुआ है, कांटेक्ट में है। The cat jumped upon the rat, जैसे ये आपका रैट हो गया और कैट ने झपट्टा मारा, इसलिए अपॉन की बात करेंगे यहाँ पे क्योंकि मोशन की बात कर रहे हैं हम।
तो जब भी मोशन की बात करेंगे हम अपॉन यूज करेंगे, जब मोशन की बात नहीं करेंगे कांटेक्ट रहेगा तब हम ऑन की बात करेंगे। इसी में एक चीज़ और कंफ्यूज करता है ओवर की यूज को लेके। ओवर का मतलब होता है ऊपर, लेकिन वो फिजिकल कांटेक्ट नहीं रहता है, थोड़ा सा ऊपर रहता है। जैसे the fan is over my bed, the fan is over my bed, fan मेरे बेड के ऊपर है, ये हमारा बेड है, इसके ऊपर आपका ये सीलिंग फैन है, तो ये कांटेक्ट में नहीं है। तो ओवर का इस्तेमाल करते हैं हम जब चीज़ें कांटेक्ट में ना हो। और कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे आपको पूरी चीज़ कवर करनी हो, यहाँ से लेके यहाँ तक, वो कांटेक्ट में रहे या कांटेक्ट में ना रहे, दोनों केसेस में भी हम ओवर का इस्तेमाल करते हैं अगर हम पूरा सरफेस एरिया कवर करने की बात कर रहे हो तो। Like the the bridge was built over the river, ये आपका रिवर है और ये आपका ब्रिज बना हुआ है, तो ये पूरा कवर कर रहा है एक पार से उस पार, तो यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे ओवर का, कांटेक्ट में हो या कांटेक्ट में ना हो। Put a blanket over the baby, ये बच्चा लेटा हुआ है और एक ब्लैंकेट इसके ऊपर लिटाना है, पूरा कवर करना है। तो यहाँ पे जैसे ये आपका ब्रिज था, ये तो कांटेक्ट में आएगा नहीं क्योंकि नदी नीचे से, रिवर नीचे से होगी, ऊपर से आपका ब्रिज रहेगा। लेकिन ये जो बच्चा लेटा हुआ है इसको जब भी आप ब्लैंकेट डालोगे तो कांटेक्ट आ जाएगा। तो कांटेक्ट भी रहे अगर तो भी हम ओवर का इस्तेमाल करते हैं। तो ये वाला सेंटेंस कई बार पूछा गया हुआ है और ये वाला भी सेंटेंस कई बार पूछा गया है। ओवर की जगह कुछ और preposition दे देता है, यहाँ पे ओवर की जगह विथ दे देगा, the put a blanket on the baby, ऐसे करके देता है। तो ध्यान रखिएगा कि ओवर का इस्तेमाल कैसे कैसे करते हैं। ओवर का इस्तेमाल हम करते हैं जब फिजिकल कांटेक्ट ना हो, ऊपर हो, और ओवर का इस्तेमाल हम करते हैं जब पूरा सरफेस एरिया कवर कर रहे हों, चाहे वो कांटेक्ट में हो या फिर कांटेक्ट में ना हो। अगला preposition है ओवर एंड अंडर। ये कंफ्यूजिंग पेयर्स नहीं है, बस इनके मतलब आप जान लीजिए। ओवर का मतलब होता है ऊपर और अंडर का मतलब होता है नीचे। There is a fan over your bed, bed है, बेड के ऊपर है, फैन लगा हुआ है, तो ओवर का मतलब होता है ऊपर एंड अंडर का मतलब होता है नीचे किसी चीज के। A cat is sitting under the table. In and into, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है। तो इनका मतलब होता है जैसे किसी के अंदर इनसाइड कोई चीज़ है तो ये बोलते हैं, ये इसके लिए इस्तेमाल करते हैं इन का। लेकिन अगर यही अगर मोशन के थ्रू इसके अंदर कोई चीज़ जा रहा हो देन हम इस्तेमाल करते हैं इनटू का। तो इन में मोशन नहीं होता है, इन जब हम यूज कर रहे होते हैं तो वहाँ पे मोशन नहीं होता है। इनटू जब इस्तेमाल कर रहे होते हैं तो वहाँ पे हम मोशन का इस्तेमाल करते हैं। मतलब मोशन अगर हो रहा होगा, सेंटेंस से आपको पता चल रहा है कि स्टेबिलिटी नहीं है, स्टैटिक चीज़ नहीं है, देन हम इस्तेमाल करते हैं इनटू का। जैसे we are sitting in the classroom, अब हम क्लासरूम में बैठे हुए हैं सब, तो स्टैटिक पोजीशन है, यहाँ पे कोई मोशन नहीं है।
इनसाइड आपस में मोशन हो सकता है, पर बैठे हुए हैं तो मोशन नहीं है, तो इन है, हम क्लासरूम के अंदर हैं, तो इन और इनटू दोनों का मतलब होता है अंदर किसी चीज़ के। अब इनटू का मतलब होता है मोशन के थ्रू किसी के अंदर जाना, जैसे the boy jumped into the river, ये रिवर है आपका, बॉय ने जंप किया तो ये मोशन के थ्रू नदी के अंदर जा रहा है। तो जब भी मोशन का केस हो तो हम इनटू लगाते हैं। इनटू के विषय में एक चीज और देखने लायक है, into is not used with enter. Into और इंटर को एक साथ इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि दोनों का मतलब सेम होता है, तो सेंटेंस सुपरफ्लुअस हो जाता है। सुपरफ्लुअस का मतलब होता है कि ज़रूरत होती है आपको एक सिंगल वर्ड इस्तेमाल करने की और सेम मीनिंग के लिए अगर आप दो वर्ड इस्तेमाल कर दो तो सेंटेंस सुपरफ्लुअस बोला जाता है। तो इनटू और इंटर दोनों लगभग सेम मीनिंग रखते हैं, इसलिए इनटू के साथ इंटर का इस्तेमाल नहीं करते हैं, कुछ केसेस को छोड़ के एक्सेप्शनल कुछ केसेस हैं। जैसे यहाँ पे sentence enter into any agreement alliance, जो एक्सेप्शनल केसेस है वो ये हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि एक्सेप्शनल केसेस आपको याद रखने पड़ेंगे, तो ये चीज़ आपको याद रखना पड़ेगा। बाद में जब हम एग्जाम्पल करेंगे तो इसके सेंटेंस देखेंगे कि कब इंटर इनटू का इस्तेमाल करते हैं। इंटर इनटू एनी एग्रीमेंट, अगर हम किसी एग्रीमेंट के अंदर इंटर की बात हो रहे हों तब उसके साथ हम इंटू लगा सकते हैं, ठीक है। अगर हम अलायंस कर रहे हो, किसी के साथ एग्रीमेंट कर रहे हो, तब उसके साथ हम लगा सकते हैं इंटर इनटू। तो सेंटेंस में कभी भी आए ऐसे enter into agreement, any agreement या फिर अलायंस, तो वहां पे इंटर इनटू सही होता है, अदरवाइज इंटर इनटू कभी भी इस्तेमाल नहीं करते हैं। और इंटर के साथ ऑन अपॉन लगाते हैं, इंटर के साथ ऑन अपॉन करेक्ट होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे सेंटेंस है he entered into the room, he entered into the room, तो यहाँ पे हम क्लासरूम के अंदर इंटर कर रहे हैं, तो इंटर के साथ इनटू गलत है, इंटर के साथ इनटू नहीं लगाएंगे। इंटर के साथ इनटू हम तब लगाते हैं जब हम एग्रीमेंट या फिर अलायंस कर रहे होते हैं किसी से, अदरवाइज इंटर के साथ हम कभी भी इनटू का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इंटर के साथ ऑन और अपॉन का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट पेयर है on time and in time. On time का मतलब होता है कि point of time, point of time ऐसे ही समझिए जैसे एग्जैक्ट टाइम, 10 बजे बोला है तो 10 बजे, ठीक 10 बजे। और इन टाइम का मतलब होता है जैसे 10 बजे बोला है, 10 बजे तक का टाइम दिया है तो 10 बजे के पहले भी 8 बजे या फिर 9 बजे भी कोई काम हो जाए दम उसके लिए हम उस वक्त बोलते हैं इन टाइम, कोई काम इन टाइम हो गया। और एग्जैक्ट 10 बजे हुआ है तो कोई चीज़ बोलते हैं हम ऑन टाइम हुआ है। तो ऑन टाइम और इन टाइम को लेके कंफ्यूजन रहता है। याद रखिएगा कि ऑन टाइम का मतलब होता है एग्जैक्ट टाइम और इन टाइम का मतलब होता है विथ इन टाइम, मतलब 10 बजे की बात की जा रही हो तो उसके पहले से लेके 10 बजे तक।
जैसे ये एग्जाम्पल समझिए, we reach the examination centre in time. हम एग्जामिनेशन सेंटर पे टाइम के अंदर पहुंच गए, मतलब अगर 10 बजे का हमारा एग्जाम था तो 10 बजे के पहले हम पहुंच गए या 10 बजे तक पहुंच गए। The examination starts on time. यहाँ पे ऑन टाइम इसलिए इस्तेमाल किया गया है, सपोज कीजिए एग्जाम स्टार्ट होने का टाइम आपका जो है, अ, 10:30 है, तो 10:30 एग्जैक्ट टाइम पे आपका एग्जाम जो है स्टार्ट हो गया था। एक और एग्जाम्पल देखिए, जैसे we thought that the train would be late but it arrived exactly in on time. We thought that the train would be late, हमने सोचा कि ट्रेन लेट होगी, but it arrived exactly in on time. अब इस सेंटेंस में आपको समझना पड़ेगा कि हम इन लगाए या फिर ऑन लगाए। जो ट्रेन आई वो हम सोच रहे थे कि ट्रेन लेट हो गई, लेकिन ट्रेन एग्जैक्टली उस टाइम पे आई जिस टाइम पे उसका अराइवल था। जैसे कि अगर 10 बजे का अराइवल टाइम है तो 10 बजे ही आई, तो यहाँ पे इन नहीं ऑन इस्तेमाल होगा। तो ऑन टाइम और इन टाइम, इसका मतलब सही से आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए नेक्स्ट पेयर देखते हैं, बाई एंड विथ। बाई का इस्तेमाल करते हैं जब सब्जेक्ट या फिर कोई पर्सन कोई काम कर रहा हो तो। विथ इस्तेमाल करते हैं जब किसी इक्विपमेंट के थ्रू हम कोई काम कर रहे हो तो। जैसे एग्जांपल से इसको समझते हैं, ज़्यादा क्लियर होगा। The paper was signed by him. Him क्या है आपका? एक पर्सन है। तो जब हम पर्सन की बात कर रहे हैं, किसी पर्सन के द्वारा काम हुआ हो तो हम इस्तेमाल करते हैं बाई, बाई डियोर पर्सन। तो जब किसी पर्सन के द्वारा काम हुआ हो तब हम इस्तेमाल करते हैं by. With a Parker pen, with a Parker pen. Parker pen क्या है आपका? इक्विपमेंट है, तो इसके लिए इस्तेमाल होता है विथ। जब हम इक्विपमेंट की बात कर रहे होते हैं कि कोई भी इक्विपमेंट या इंस्ट्रूमेंट के थ्रू हम कोई काम कर रहे होते हैं तो उसके पहले हम लगाते हैं विथ। और कोई व्यक्ति, कोई पर्सन, कोई डियोर काम कर रहा होता है तो उसके पहले हम लगाते हैं बाई। बाई और विथ के यूज में ये थोड़ा सा बेसिक डिफरेंस होता है। The paper was signed by him with a Parker pen in blank ink. Snake was killed by him. यहाँ पे हिम आपका पर्सन डियोर है, इसलिए हम बाई का इस्तेमाल करेंगे। विथ ए स्टिक, किससे मारा? स्टिक से मारा, तो इक्विपमेंट क्या है आपका? स्टिक, तो इसके लिए हम लगाएंगे preposition विथ। नेक्स्ट सेंटेंस है you can not catch a big fish with a small rod. You can not catch a big fish, हम बड़े फिश को कैच नहीं कर सकते हैं किससे? छोटी रॉड से। तो छोटी रॉड आपका क्या है? इक्विपमेंट है, तो इक्विपमेंट या इंस्ट्रूमेंट है आपका, तो उसके पहले हम लगाएंगे विथ। तो ध्यान रखिएगा कि बाई का इस्तेमाल करते हैं द्वारा के सेंस में, बाई या फिर विथ, ये दोनों हिंदी में बात करें तो द्वारा के सेंस में आते हैं। अगर पर्सन की बात किया जाए तो हम बाई का इस्तेमाल करते हैं, इक्विपमेंट की इंस्ट्रूमेंट की बात की जाए तो हम द्वारा के लिए विथ का इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह एक और पेयर होता है बिफोर और इन फ्रंट ऑफ। बिफोर का मतलब होता है पहले, और इन फ्रंट ऑफ का मतलब होता है सामने। जैसे एग्जांपल है I came before you, I came before you, मैं तुमसे पहले आया। दूसरा एग्जांपल है India raise the issues of cross border terrorism before the UN. India ने पहले क्रॉस बॉर्डर का जो टेररिज्म का इशू था वो पहले उठाया, यूनाइटेड नेशन से पहले उठाया। जबकि इन फ्रंट ऑफ का यूज देखिए कैसे होता है, don't park your car in front of my gate. In front of का मतलब होता है सामने, किसी चीज के सामने। तो कंफ्यूज मत होइएगा बिफोर और इन फ्रंट ऑफ में। चलिए नेक्स्ट पेयर देखते हैं, एट एंड इन। ये लगभग आप सबको पता होगा कि एट का इस्तेमाल करते हैं हम छोटे जगह, छोटे प्लेस के पहले, और इन का इस्तेमाल करते हैं थोड़े बड़े प्लेस के लिए। जैसे I live at Mukherjee Nagar in Delhi. Delhi आपका बड़ा जगह है, स्टेट है, यूनियन टेरिटरी इसको बोलते हैं, पूरा स्टेट नहीं है ये। तो इनका इस्तेमाल करेंगे बड़ी जगह के लिए, और छोटी जगह के पहले हम एट का इस्तेमाल करते हैं। तो ये डिफरेंस होता है, ये लगभग आप सभी को पता होगा at and in. Next pair है in spite of and despite. इस पे क्वेश्चन अक्सर करके आता है। लास्ट ईयर तो दो तीन सेट में इस पे क्वेश्चन आया था, in spite of and despite, दोनों का मतलब सेम होता है, के बावजूद, के बावजूद। In spite of working hard he failed, बहुत मेहनत करने के बावजूद वो फेल हो गया। तो इन स्पाइट ऑफ का मतलब होता है के बावजूद। अब ये गलती कहाँ पे होती है, इन स्पाइट ऑफ का मतलब होता है के बावजूद और डिस्पाइट ऑफ का भी मतलब होता है के बावजूद। तो डिस्पाइट ऑफ के साथ कभी-कभी होता क्या है कि डिस्पाइट ऑफ लगा के दे देता है सेंटेंस में, despite of, despite of working hard he failed. तो यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा कि इन स्पाइट के साथ ऑफ लगता है लेकिन डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं लगता है, क्योंकि इन स्पाइट ऑफ और डिस्पाइट का मतलब सेम होता है, तो डिस्पाइट के साथ आपको ऑफ लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो ये नोट करके आप अपने नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। ये सेंटेंस बार बार टीयर वन और टीयर टू में आपको मिला के कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन मिल जरूर जाएगा। Do not use of with despite, despite and spite of means the same. जैसे यहाँ पे है despite being rich he is not happy, और इस सेंटेंस को जब एरर में देता है वो ऐसे दे देता है despite of being rich he is not happy. तो ध्यान रखिएगा कि डिस्पाइट के साथ हम कभी भी ऑफ का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो ये रहे कुछ कंफ्यूजिंग पेयर्स। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और ऐसे ही अगर वर्ड्स रह गए हैं, कुछ छूट गए हैं एकाध कंफ्यूजिंग पेयर्स वाले, वो और preposition के बचे हुए जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, रूल्स और एक्सेप्शंस के साथ फिर मिलेंगे। और आप preposition चार्ट जो वोकैब में पढ़ाने वाला हूँ वो देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। बगैर उसके आपका preposition कभी कंप्लीट नहीं होगा, क्योंकि preposition के ज़्यादातर क्वेश्चन इन पे बेस्ड होते हैं या तो फिर preposition चार्ट पे होते हैं।